हेलो फ्रेंड्स, ये platform book का सीरीज चल रहा था जिसमें मैंने जीव विज्ञान यानी कि biology पहले करा रहा हूँ और अब तक इसमें 29 पार्ट अपलोड हो गया है। ये सारे वीडियो आपको मेरे प्लेलिस्ट में जाके मिल जाएंगे। और आज हम लोग टाइप 30 से क्वेश्चन करेंगे। दोस्तों इसमें 921 नंबर तक क्वेश्चन हो चुके हैं और इसमें अब कुछ ही क्वेश्चन और बचे हैं, इसके बाद ये बुक समाप्त हो जाएंगे। तो आज का क्वेश्चन है,
कार्बन डाइऑक्साइड के वातावरण में लोगों की मृत्यु हो जाती है। दोस्तों ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है। और इसमें एक बात और आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन हमेशा बनते हैं इससे कि ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या बोला जाता है। तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ भी बोलते हैं। ये क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में आते हैं। प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रकाश सुग्राही कारक के रूप में निम्न में से कौन सा काम करता है? तो दोस्तों प्रकाश संश्लेषण तभी करता है जिस पौधे में क्लोरोफिल यानी कि पर्णहरित प्रेजेंट हो। ऑप्शन ए नंबर होगा। स्पर्श रोम किसके शरीर में पाया जाता है? सरीसृप, पक्षी, कीट, स्तनपायी। तो दोस्तों ये प्रेजेंट होता है कीट में, जिसे हम लोग इंसेक्ट बोलते हैं। पक्षी और चमगादड़ अच्छा उड़ते हैं, चमगादड़ पक्षी से भिन्न होते हैं। तो दोस्तों ये भिन्न होते हैं मध्य पट के कारण। जीवमंडल सुरक्षित क्षेत्र का उद्देश्य क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर, वन उत्पादों पर प्रयोग और विकास, कृषि उत्पादों पर प्रयोग और विकास, वन भूमि के वनस्पति जात और प्राणी जात का परिरक्षण। प्रकाश संश्लेषण कहाँ पे होता है? तो दोस्तों पेड़ पौधे के हरे भाग में पे-, अ, प्रकाश संश्लेषण होता है क्योंकि क्लोरोप्लास्ट वहीं पे प्रेजेंट होता है। प्रकाश संश्लेषण की लगभग उल्टी प्रक्रिया है, फलों का पकना, लकड़ी का जलना, स्टार्च का पाचन या फिर लोहे के जंग का लगना। तो ये दोस्तों ये उल्टी प्रक्रिया होगी, लकड़ी का जलना। जापान में पाया गया यूसो रोग किसके कारण प्रदूषण से संबंधित है? तो दोस्तों ये है पीसीबी, यानी कि इसका फुल फॉर्म होता है पॉलीक्लोरिनेटेड बाइफिनाइल। जैव मात्रा का पिरामिड किस पारिस्थितिकी तंत्र में उल्टा होता है? तो ये उल्टा होता है तालाब में। किसी पादप का वह हिस्सा जो दूसरे पादप पर लगाया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे बोला जाता है कलम। यानी कि किसी भी पेड़ पौधे को उसके टहनी को काट कर एक दूसरे पेड़ में लगाया जाता है, उसे अटैच करके एक नया जनरेशन का पेड़ पौधा उगाया जाता है। डॉल्फिन किसके अंतर्गत आता है? तो दोस्तों डॉल्फिन स्तनपायी के अंतर्गत आता है और ये स्वस्थ जल में प्रेजेंट होता है, यानी कि दूषित जल में ये नहीं पाया जाता है।
जिन जंतुओं की सुस्पष्ट पाचक गुहिका होती है उन्हें किसके अंतर्गत रखा जाता है? तो दोस्तों ये रखा जाता है अंतर्जीवी। छत्रक जिसे हम लोग मशरूम बोलते हैं वो क्या है? तो दोस्तों ये एक प्रकार का कवक है जिसे हम लोग फंगस भी बोलते हैं। निम्न में से कौन सा अंतःस्रावी यानी कि एंडोक्राइन है और बाह्य स्रावित ग्रंथि भी है? तो दोस्तों ये है अग्नाशय जिसे हम लोग बोलते हैं पेनक्रियाज। निम्न में से किसका संबंध वृक्क अवस्था के साथ है? तो दोस्तों डायलिसिस की प्रक्रिया वृक्क यानी कि किडनी से संबंधित है और गति प्रेरक पेसमेकर का संबंध हृदय की धड़कन से है। निम्न में से किसका संबंध वृक्क वही क्वेश्चन है। आहार का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? तो दोस्तों आहार का सबसे महत्वपूर्ण कार्य होता है ऊर्जा प्राप्त करना, यानी कि शरीर को ऊर्जा देना। निम्न में कौन जैव विविधता को दुष्प्रभावित करता है? निम्न में कौन सा जैव विविधता को दुष्प्रभावित करता है? तो दोस्तों ये हो जाएगा सभी, पर्यावरणीय प्रदूषण, महासागर का अम्लीभवन, जलवायु परिवर्तन, ये सभी जैव विविधता को प्रदूषित करता है। जब जनसंख्या में भारी वृद्धि हो जाएगी तो कौन सी समस्या को झेलना पड़ेगा, यानी कि देखना पड़ेगा। दोस्तों इसके अलावा हम लोग अचीवमेंट बुक का biology सीरीज भी करवा रहे हैं और साथ में जीके क्यूज और biology का टॉप क्वेश्चन भी करवा रहे हैं। ये सारे वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। दोस्तों जब जनसंख्या में भारी वृद्धि हो जाएगी तो वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड का बढ़ता हुआ स्तर होगा, वैश्विक तापमान यानी कि वायुमंडलीय तापमान बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, प्रदूषण स्तर में वृद्धि हो जाएगी, यानी इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर। मानव जातियों के वर्गीकरण के लिए निम्नलिखित में से किस कसौटी का प्रयोग नहीं किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा कान। समानता निषेचन होता है, तो दोस्तों समानता निषेचन होता है डिंब वाहिनी नली के द्वारा। भारी मात्रा में अल्कोहल पीने वाले लोग प्रायः मर जाते हैं, तो दोस्तों ये मर जाते हैं सिरोसिस से। चारण आहार श्रृंखला के आधार में जीव होते हैं, तो दोस्तों चारण आहार श्रृंखला के आधार पर जीव होते हैं उत्पादक। विटामिन ए किसमें प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो दोस्तों ये प्रेजेंट होता है गाजर में। और विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो दोस्तों ये होता है रतौंधी। फलों के मीठे स्वाद का कारण क्या है? तो दोस्तों फल जो है फ्रैक्टोज के कारण मीठे होते हैं।
यदि विश्व के सभी पादप मर जाते हैं तो सभी पशु भी इसकी कमी के कारण मर जाएंगे। दोस्तों अगर विश्व के सभी पेड़ पौधे नष्ट हो जाएं, खत्म हो जाएंगे, तो पृथ्वी पर जितने रहने वाले जीव हैं वे भोजन और ऑक्सीजन के कारण मर जाएंगे। जीवाणु जिसे इंग्लिश में बैक्टीरिया बोला जाता है, किसकी वृद्धि द्वारा मापी जाती है? तो ये मापी जाती है वृद्धि मापी के द्वारा। और बैक्टीरिया को खोज किसने किया था? तो लीवेनहॉक ने। निम्नलिखित में से किसके लिए मधुमक्खी प्रयोग में लाई जाती है? तो मधुमक्खी प्रयोग में लाई जाती है मधुमक्खी पालन के द्वारा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके लिए मधुमक्खी प्रयोग में लाई जाती है? तो दोस्तों ये मधुमक्खी प्रयोग में लाई जाती है मधुमक्खी पालन के द्वारा। स्तनधारी, स्तनधारी में इसमें यूरिया बनते हैं, मतलब कहा गया है कि स्तनधारियों में यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? तो दोस्तों यूरिया का निर्माण होता है लीवर में, जिसे हम लोग यकृत बोलते हैं। यकृत का वजन होता है 1.5 केजी तक होता है। और दोस्तों पित्त का भी निर्माण यकृत में ही होता है। एक बात और आपको याद रखना है इसमें कि शरीर का सबसे बड़ी ग्रंथि भी यकृत ही होता है। विश्व का सबसे अधिक तेजी से बढ़ने वाला जल पादप कौन सा है? जल पादप के मतलब हो गया है पानी में रहने वाले पेड़ पौधे। तो दोस्तों ये है जल हायासिंथ, ये एक प्रकार का पुष्प है। अगला प्रश्न है, प्रयोग और अप्रयोग का कानून किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो दोस्तों प्रयोग अप्रयोग का कानून बनाया गया था लैमार्क के द्वारा। मेघा गरजना, मेघा मतलब होता है बादल, सुनने पर व्यक्ति अपना मुंह खोलता है जिससे कि दोनों कानों के कर्ण पटल पर वायु के दाब को बराबर करने के लिए, यानी कि आंसर हो जाएगा ए नंबर। सरल गलकंड जिसे हम लोग बोलते हैं घेंगा, इनको प्रभावित करने वाली बीमारी कौन सी है? तो दोस्तों ये प्रभावित होती है थायराइड ग्रंथि से। हरित ग्रंथियां किससे संबंधित है? तो दोस्तों ये हरित ग्रंथि संबंधित है उत्सर्जन से। किस प्रक्रिया द्वारा श्वसन के दौरान गैसें रुधिर में प्रवेश करती है? रुधिर का मतलब हुआ ब्लड, प्रवेश करती है और फिर उसे छोड़ती है। तो दोस्तों ये होती है विसरण और सक्रिय परिवहन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी होगा। विसरण और सक्रिय परिवहन के द्वारा श्वसन के दौरान गैसों रुधिर में प्रवेश करती है और फिर उसे छोड़ती है। हृदय वंचित है, तो दोस्तों हृदय वंचित होता है ऐच्छिक पेशी से। निम्नलिखित में से कवक द्वारा होने वाला रोग कौन सा है? कवक यानी कि फंगस, तो दोस्तों कवक के द्वारा होता है दाद।
छोटी माता जिसे चिकन पॉक्स बोलते हैं, ये किसके द्वारा होता है? तो दोस्तों ये विषाणु के द्वारा होता है, जो विषाणु का नाम है बोरियोला। ताल पारिस्थितिकी तंत्र किस पर निर्भर करती है? तो ताल पारिस्थितिकी तंत्र उत्पादकों और उपभोक्ताओं पर निर्भर करती है। आफीम एक पौधे की उपज है जो निम्नलिखित में से किससे प्राप्त की जाती है? तो दोस्तों आफीम प्राप्त होती है फूल से, पौधे के फूल से प्राप्त होती है। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी वायु प्रदूषण के कारण नहीं होती है? तो दोस्तों निमोनिया जो है वायु प्रदूषण के कारण नहीं होती है। हीमोग्लोबिन एक ऐसा श्वसन वर्णक है जो निम्नलिखित में से लार्वा के अलावा सभी रज्जुकी में पाया जाता है। तो दोस्तों ये होगा ईल मछली। इलियम किसका भाग है? तो दोस्तों इलियम एक छोटी आंत का भाग होता है। पत्तियों के वे छिद्र क्या कहलाते हैं जिनसे समय समय पर द्रव जल का रिसाव होता है? तो दोस्तों उसे बोला जाता है हाइड्रोथोद। निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण कुछ अधिक तैलीय बीज अपने तेल की मात्रा में बिना किसी परिवर्तन के अधिक समय तक भंडारित किए जा सकते हैं? तो दोस्तों ये भंडारित किए जा सकते हैं प्रति ऑक्सीकारक के द्वारा। खाद्य श्रृंखला किसमें पाई जाती है? तो खाद्य श्रृंखला समुद्रीय परितंत्र, वन परितंत्र, सरोवर परितंत्र, ये सभी में प्रेजेंट होते हैं।